नमस्ते आप सबका एक बार फिर से स्वागत है इस शो में जहां पर आपको देती है तुलिका इंट्रेस्टिंग इंफिमेशन जिसका नाम है जिद यू नो जी हाँ तो आज में लेके आई हूँ और भी नहीं इंट्रेस्टिंग इंफिमेशन आपके लिए चलि मुझे एक बात बताईए किसी के भी घर पर जाने से पहले क्या चीज है जो आप सबसे पहले यूज़ करते हैं कम आन ये तो पताई होगा जी हाँ डोरबेल एक एसी चीज है जो हर एक इनसान के घर पर होती ही है लेकिन इसके पीछे क्या इंट्रेस्टिंग स्टोरिज और क्या फेक्ट्स है ये आपको पता है? मुझे भी नहीं पता या, लेकिन मुझे इतना पता है कि 1831 में इसका इं के बाहर लगाया चाहता था जिसकी वज़े से अगर कोई भी इंसान घर में आना चाहे तो रसी को खीचता था और उसकी वज़े से एक आवाज उत्पन्न होती थी जो घर में रहने वाले लोगों को पता चलती थी और इसलिए उनको पता चलता था कि बाहर दरवाजे पर कोई इनसान आया है यह exactly doorbell जैसा ही काम कर दी थी आज भी इस प्रकार की आइनिंग similar doorbells आपको BST bus में जो मुंबई में चलती है वहाँ देखने मिलेगी अब जब घर की बात होई रही है तो मैं आपसे यह भी पूछ रहती है कि अगर कोई महमान घर पे आने वाले हो तो सबसे पहली कौन सी बात का tension होता है घर में सफाई का जी हाँ लेकिन क्या आपको यह पता है कि यह dust कहां से उत्पन होती है जी यह उत्पन होती है आपके अपने dead cells के द्वारा shocking isn't it? हमारी body एक continuous growth process से गुज़रती रहती है जिसकी वज़े से हमारे body में हर रोल कई सारे नए cells बनते रहते हैं और dead cells निकलते रहते हैं जिसकी वज़े से हमें पता भी नहीं चलता कि यह dead cells कब निकलके dust का पार्ट बन जाते हैं अब जब घर और guest की बात निकली है तो साथ में हमारे pets की बात भी कर लेते हैं आप यह तो जानते ही होगे कि pets के लिए अलग घर बनाये जाते हैं जैसे कि dog homes लेकिन कि आप यह जानते हैं कि उसका धरवाजा इस प्रकार से बनाया जाता है कि उसके अंदर और बाहर dog या बिल्ली या कोई भी आनिमन अपने हिसाब से आजा सकता है लेकिन कोई दूसरा इसको एंटन नहीं कर सकता यह बहुत ही छोटा लेकिन बहुत ही महत्वपुर्ना इंवेंशन था पैट्डूर का इंवेंशन गया था आईसेक न्यूजिन है जिसके लिए साई एनिमल्स उनके बहुत आबारी रहेंगे अब जब घर की बात हो रही है तो चुरह आपसे यह भी भूश लेती कि जब हम घर के बाहर जाते हैं तब हमें सबसे पहली कौन सी चीज का खाया आता है जी हाँ हम ताहा जाहेगे यानि कि खोचेट्स हम अगर ऑफिशन चूर पे हो या वेकेशन पे तो सबसे पहले हम बूश करते हैं हमारी खोचेट्स क्योंकि हमें हमारी सुप-सुविदा से हैं कोई कॉप्रमाइस नहीं करना पसा है लेकिन क्या आप यह जाने है कि सबसे पहले होटल्स की चेन की शुरूवात किस ने की ती यह शुरुवात की थी दिल्जिट ग्रूप फटेल्स ने जी हां ताकि हर शहर में जो हर इंसान दिल्जिट ग्रूप फटेल्स के साथ असोसेटेड है उसको वही सुप-सुविदा मिल सके जो हुआ है झाल झाल